नमस्ते तू अल मैं कंट्री में आज एक नमबर है एक नमबर को हम कुछ स्टेट के फर्मेशन के बारे में बात करेंगे जो की स्ट्राटिक जी के का पार्ट बन जागा आपके लिए सबसे पहले हम बात करते हैं एक नमबर 1966 को आज ही के दिन हड्याना का फर्मेशन हुआ था येर क्या रहेगा 1966 अब हड्याना आपको पता है यहां पर बहुत फेमस युद्ध बगर हुआ थो बैटल हुआ था जिसमें उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं तीन बहुत निरनायक युद्ध हुआ था पहला पानिपत का युद्ध फर्स बैटल पानिपत 1526 में हुआ था बावर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था सेकेंड बैटल पानिपत पानिपत का दूसरा युद्ध 1556 में हुआ था अकवर अनहेमु के बीच हुआ था इसके बाद तीसरा जो बैटल हुआ था, थर्ड बैटल पानिपत, पानिपत का तीसरा युद्ध, ये 1761 में मराठा और आहमेज साबदाली के बीच हुआ था, ये तीन युद्ध बहुत के नाक रहे थे, 1966 महारियाना का फॉर्मेशन हुआ था, ये आपको याद रखना है, उ केरल की बाद करते हैं, केरल का केपिटल तिरुवनंत पुरम है, और करनाटक का केपिटल आपका बैंगलोर है, बैंगलोर को बैंगलोरू भी कहते हैं, इसके बाद केरल जो स्टेट है न, ये स्टेट आपको इसमें याद रखना है कि केरल स्टेट को फॉर्स्ट बेवी फ ने मिलकर इसको दिया था मनिता अब आप चर्चा करेंगे UNICEF और WHO के बारे में UNICEF का Headquarter New York में है Foundation इसका जो निर्मान हुआ वो 1946 में हुआ और Director General जो अभी अध्यक्ष है इसके वो Catherine Russell है बहुत important बार उसके बार WHO मैंने पिछली क्लास से बताया है फिर से एक बार repeat करते हैं WHO का Foundation 1948 में हुआ है शाथ अप्रिल को हुआ है Director General इसके जो Head है वो क्यों है Dr. Tedros Adhanom Tedros करके भी आप याद कर सकते हैं और Headquarter जेनेवा के स्विट्जर लैंड में है स्विट्जर लैंड के देनेवा में है और आपको साथ अप्रिल का भी पता है मैंने क्लास में पहले repeat करवा रखा है साथ अप्रिल को हम विश्वास्त दिवस मनाते हैं World Health Day मनाते हैं इसके बाद एक और State है जिसका Foundation हुआ आज ही के दिन एक नॉम्बर दो हुजार को 36 गर का Foundation हुआ पहले ये मद्यप्रदेश का पार्ट था MP का हिस्सा था उससे अलगों के 2020 में इसका Foundation हुआ ये जो राज्य है इसको महतारी का दर्जा दिया हुआ महतारी मतलब मां मां का दर्जा दिया हुआ इस State को आज के लिए इतना ही आप सब लोग लाइक वगरा करते रहें और आप अगर पढ़ाई नहीं करते अट लेस्ट ये वीडियो आपके पास किसी तरीके से पहुँच जाता है तो इन डारेक्ट फर्म में आप भी एक एजुकेशन का हिस्ता बन सकते हैं कम से कम ये वीडियो उनको सेर कीजिए जो अभी करेंट में पढ़ाई कर रहे हैं कॉम्पटिशन की तयारी कर रहे हैं सरकारी नौकड़ी की तयारी कर रहे हैं आज के लिए बहुत बहुत दैने घारी कि अवाद, तनक यू